हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे स्टूडेंट, इस वाले वीडियो में हम लोग Exercise - 17B का Questions number 11 और 12 सॉल्व करने जा रहे हैं। मैं आशा करता हूँ कि आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे, जहाँ पर अगर हमारा क्लास साइज अलग दिया रहता है ना, तो उसे कैसे सॉल्व करते हैं, उसका Histogram कैसे बनाते हैं, ये मैंने आपको सिखाया था। Questions number 8, 9, 10 सभी में ये हमने देखा। उसी तरीके से 11 12 में भी हमको जो है अलग अलग क्लास साइज दिया हुआ है। अगर आप ध्यान से देखो तो जो हमारे मार्क्स दिए हुए हैं वो जीरो से टेन है, यानी कि जो क्लास इंटरवल है वो जीरो से टेन, यानी कि टेन का क्लास साइज हो गया। फिर टेन से थर्टी है तो यहाँ क्लास साइज हमारा ट्वेंटी हो गया। फिर थर्टी से फोर्टी फाइव है तो यहाँ फिफ्टीन हो गया, यानी सभी का क्लास साइज अलग अलग दिया हुआ है। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, Histogram बनाने के लिए पहले जो हमारी फ्रीक्वेंसी दी हुई रहती है, नीचे वाला जो बॉक्स में नंबर है इसको फ्रीक्वेंसी कहा जाता है, तो जो फ्रीक्वेंसी दी हुई रहती है इसको हम लोग एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट करने का एक फॉर्मूला होता है, वो मैंने आपको पहले भी बताया है, आइए इस बार भी बता देता हूँ। और हम लोग जल्दी से एडजस्ट वाली फ्रीक्वेंसी निकाल लेते हैं, then हम लोग Histogram ड्रॉ करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन के लिए। बाकी हमारे सारे प्रीवियस वीडियोज़ के लिंक और जो मैं नेक्स्ट वीडियोज़ बनाऊंगा, साथ ही इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखो, ये हमें नंबर्स दिए हुए हैं, जहाँ पर मैंने क्लास इंटरवल लिख लिया, ये मार्क्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, फ्रीक्वेंसी जो है वो नंबर ऑफ स्टूडेंट हमें दी हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को एडजस्ट करना पड़ेगा फ्रीक्वेंसी, क्योंकि हमारी क्लास साइज अलग अलग है। तो ऊपर में आपको क्या लिखना है, यहाँ पर फ्रैक्शन बनाना है एक फ्रैक्शन के ऊपर में हमको लिखना है जो सबसे छोटा वाला क्लास साइज हो। तो टेन में से जीरो माइनस होगा तो टेन आ जाएगा, यानी इसकी जो क्लास साइज है वो टेन है, इसकी क्लास साइज ट्वेंटी है। यहाँ पर माइनस करोगे तो फिफ्टीन हो जाएगी, यहाँ पर माइनस करोगे तो फाइव हो जाएगी। फिफ्टी में से फोर्टी फाइव माइनस करोगे कितना आएगा, फाइव आएगा, और सिक्सटी में से फिफ्टी माइनस करोगे तो हमारा टेन आएगा। तो सबसे छोटा वाला क्लास साइज किसका निकला, इसका निकला जो कि फाइव था। तो अब सब जगह आप लोग को न्यूमरेटर में फाइव लिखना है, जो मिनिमम क्लास साइज होती है उसको ऊपर में लिखते हैं, डिनोमिनेटर में जो इनकी क्लास साइज है वो लिखना है। तो इसकी क्लास साइज कितनी है, खुद की टेन है, तो नीचे में टेन लिखो और मल्टीप्लाई कर दो इसके फ्रीक्वेंसी यानी एट से। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, टू वन जा टू, टू फोर जा एट हो जाएगा, यानी कि जो एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी है वो फोर हो गया। पहले एट था, अब फ्रीक्वेंसी फोर हो गया है। यहाँ पर भी सेम वही काम करेंगे, ऊपर में मिनिमम क्लास साइज लिखेंगे, नीचे में इसकी क्लास साइज, तो इसकी क्लास साइज कितनी है, थर्टी में से टेन माइनस होगा तो ट्वेंटी होगी, तो नीचे में ट्वेंटी लिखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे इसके फ्रीक्वेंसी यानी थर्टी टू से। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू वन जा टू और टू एट जा थर्टी टू होता है। तो यहाँ पर एट हो गया इसकी फ्रीक्वेंसी। देखो थर्टी टू से सीधे एट आ गया, तो एडजस्टेड वाला हमारा छोटा हो जाता है ज़्यादातर समय में। उसके बाद फिर हमारा थर्टी टू फोर्टी फाइव है, तो ऊपर में हम लोग यहाँ पर फाइव लिखेंगे पहले तो मिनिमम वाला, और इनका जो क्लास साइज है वो फिफ्टीन निकल गया, इसमें से इसको माइनस करोगे तो, तो नीचे में फिफ्टीन लिख दो और मल्टीप्लाई कर दो एटीन के साथ। तो फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिर थ्री वन जा थ्री हो जाएगा और थ्री सिक्स जा हमारा एटीन होता है, तो सिक्स हो जाएगा इसका एडजस्ट फ्रीक्वेंसी। उसके बाद हमारे पास है फोर्टी फाइव टू फिफ्टी, इसमें हमारा मिनिमम वाला ऊपर में फाइव ही रहेगा और इसका क्लास साइज फाइव ही है तो वो भी नीचे में फाइव रहेगा। मल्टीप्लाई टेन से हो जाएगा तो फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा टेन, तो इसका पहले वाला फ्रीक्वेंसी भी टेन रहेगा और अभी का एडजस्टेड वाला भी टेन रहेगा।
लास्ट वाले में ऊपर में फाइव लिखो, इसका एडजस्टेड वाला हमारे पास नीचे में टेन हो जाएगा, यानी कि सॉरी टेन एडजस्टेड वाला नहीं है, इसका क्लास साइज जो है वो टेन है, तो नीचे टेन लिख दो और मल्टीप्लाई इसकी फ्रीक्वेंसी सिक्स से कर दो, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स हो गया, यानी इसका एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी थ्री आ गया। अब हमारे पास जो क्लास इंटरवल है वो देखो जीरो से टेन, टेन से थर्टी, फिर हमारा मैक्सिमम सिक्सटी तक जा रहा है ना, तो आप लोग यहाँ पर फाइव फाइव का भी गैप ले सकते हो, टेन टेन का भी गैप ले सकते हो, दोनों तरीके से आप इसे बना सकते हो। साथ ही साथ हमारा जो फ्रीक्वेंसी है एडजस्टेड वाला वो मैक्सिमम टेन तक गया, छोटे छोटे नंबर है, तो इसमें हम लोग टू टू का गैप लेकर के बना सकते हैं। बाकी टू का क्या वन का भी गैप लेकर के बना सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम तो हमारा टेन तक ही गया ना, तो वन टू थ्री फोर इस तरीके से वाई एक्सिस में ले लेना, फ्रीक्वेंसी हमारा वाई एक्सिस में जाता है, क्लास इंटरवल हमारा एक्स एक्सिस में आता है। आइए ड्रॉ करते हैं इसको Histogram. तो यहाँ पर हमने वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस बना लिया है। ये हमारा क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस जो है वो फ्रीक्वेंसी को यहाँ पर रिप्रेजेंट करेगा। फ्रीक्वेंसी क्या है हमारे पास, तो वो हमारे पास, सॉरी फ्रीक्वेंसी बोल रहा हूँ, ये हमारे मार्क्स को रिप्रेजेंट करेगा। और मार्क्स क्या है हमारे पास, क्लास इंटरवल है, तो क्लास इंटरवल के बदले मैंने यहाँ पर मार्क्स लिख दिया है। उस तरीके से इधर फ्रीक्वेंसी लिखा जाता है, तो यहाँ पर आप लोग फ्रीक्वेंसी के बदले नंबर ऑफ स्टूडेंट लिख देना, आपके में जगह रहेगा। तो मैं यहाँ पर छोटा सा बना रहा हूँ, इसकी जगह वगैरह नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर नहीं लिखा हूँ, तो खिचड़ी बन जाएगा फालतू में। हमारे यहाँ से जीरो स्टार्ट होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप लोग मार्क्स में आप लोग टेन टेन का गैप रख सकते हो, क्योंकि हमारा मैक्सिमम सिक्सटी तक गया है ना, तो टेन टेन का गैप रखोगे तो फटाक से बन जाएगा। देखो यहाँ पर ये जीरो से टेन, फिर टेन से हमारा हो जाएगा ट्वेंटी, फिर थर्टी, फिर फोर्टी, फिर फिफ्टी और यहाँ पर हमारा सिक्सटी आ जाएगा। उसी तरीके से इधर आप टू टू का भी गैप लेकर के बना सकते हो। मैं यहाँ पर इतना जगह है इसलिए मैं वन वन का कर देता हूँ, क्योंकि मैक्सिमम टेन तक ही गया तो टेन दस लाइन लगेगा। ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री, ये four, five, six, seven, eight, nine, ten. यहाँ पर मैंने लिख भी दिया स्केल को कि वाई एक्सिस में हमने वन स्टूडेंट को रखा है एक बॉक्स में और एक्स एक्सिस में हमने टेन मार्क्स को रखा है एक बॉक्स में, ठीक है। वन बी डी का मतलब वन बिग डिवीजन होता है। अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस देखे होंगे तो आपको ये चीज़ पता होगा। तो सबसे पहले करते हैं जीरो से टेन वाला। जीरो से टेन वाला जो फ्रीक्वेंसी था एडजस्टेड वाला वो फोर था, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जीरो से टेन वाले में फोर में आ जाएंगे, तो ये हमारा हो गया फोर में। एक सेकेंड, तो यहाँ से यहाँ पर पॉइंट बनाइए, इस लाइन को ऐसे मिला दीजिए और इसको ज्वाइन कर दीजिए, तो जीरो से टेन वाला हमारा फोर आ जाएगा इस तरीके से, देखो ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग फोर ऊपर में लिख भी सकते हो। उसके बाद फिर हमारा टेन से थर्टी वाला कितना है भैया, एट है एडजस्टेड वाला, तो टेन से थर्टी यहाँ तक जाएगा। एट कहाँ पर है, टेन के सीधाई में, ये रहा एट, तो यहाँ पर पॉइंट बनाओ, थर्टी वाला ये रहा एट, ये देखो थर्टी की सीधाई में है। इन दोनों पॉइंट्स को मिला दो तो ये टेन से थर्टी वाला हो जाएगा एट, ठीक है। इसको ऐसे ज्वाइन कर दो, यहाँ से यहाँ हो गया और ये यहाँ से यहाँ हो गया, ठीक है। इस तरीके से हमारा टेन से थर्टी वाला बन जाएगा। ऊपर में आप लोग एट भी जरूर लिख दीजिएगा। देन हमारे पास थर्टी से फोर्टी फाइव है जो कि है सिक्स, तो थर्टी हमारा कहाँ है, यहाँ है, और फोर्टी फाइव कहाँ पर आएगा, तो फोर्टी और फिफ्टी के बीच में फोर्टी फाइव आएगा, तो इस वाले लाइन में हम लोग को ढूंढना है सिक्स, ठीक है। तो पहले तो थर्टी वाले में सिक्स ढूंढ लेते हैं, तो ये रहा हमारा सिक्स थर्टी वाले में, और फोर्टी फाइव यहाँ पर आ रहा है, देखो ये फोर्टी के बाद वाले लाइन में यहाँ पर, तो ये हो गया हमारा सिक्स का। इन दोनों को ऐसे मिला दो और ऐसे ज्वाइन कर देंगे बाद में, पहले अभी इसको हम लोग सिक्स लिख लेते हैं, अब उसके बाद ज्वाइन कर देते हैं।
तो ये हो गया हमारा थर्टी से फोर्टी फाइव वाला। लास्ट में फोर्टी फाइव से फिफ्टी है, लास्ट नहीं है एक्चुअल में सेकंड लास्ट है, फोर्टी फाइव से फिफ्टी यानी कि एकदम पतला सा बनेगा। यहाँ देखो फोर्टी फाइव से फिफ्टी यहीं पर बन रहा है, इसका कितना है टेन है, तो हमारा टेन कहाँ पर आएगा, इसके सीधाई में टेन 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 सबसे ऊपर में यहाँ पर। तो भले ये सबसे पतला है लेकिन सबसे हाइटेड भी है इस तरीके से। तो इसको आप मिला दीजिए तो ये बन गया फोर्टी फाइव से फिफ्टी वाला टेन, पतला सा है लेकिन एकदम लंबा सा बिल्डिंग की तरह है ऐसे। ऊपर में आप लोग टेन भी लिख सकते हो। उसके बाद लास्ट में हमारे पास फिफ्टी से सिक्सटी वाला कितना है भैया, थ्री है, तो फिफ्टी से सिक्सटी यहीं पर इस वाले बॉक्स में बनेगा। थ्री कहाँ पर है, तो यहाँ पर, ये देखो इसे सीधाई में थ्री के सीधाई में ऐसे लाइन बना दो और उसके बाद इसको भी मिला दो, तो यहाँ पर ये हमारा Histogram बन गया। तो आई होप आपको ये भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। कितना सिंपल सा क्वेश्चन था ना। मेन आपको यहाँ पर एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी निकालना है फटाफट एग्जाम में, उसके बाद इसको आप लोग आसानी से ड्रॉ कर से, कर सकते हो अगर आप लोग स्केल सही लोगे। अगर मैं यहाँ पर स्केल ज़्यादा बड़ा ले लेता, जैसे ट्वेंटी का गैप ले लेता तो भी बन जाता, लेकिन बहुत ख़राब बनता। इसलिए स्केल अपने मन से लेना है, लेकिन थोड़ा सा अच्छा स्केल लेना है, ठीक है। स्केल कैसे लिया जाता है अगर आप मेरे कंटिन्यू वीडियोज़ देखोगे तो आपको प्रैक्टिस में आ ही जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला जो क्वेश्चन है ट्वेल्थ नंबर को उसे सॉल्व करते हैं। सो जो हमारा ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन है, अब यहाँ से एक नया चीज़ आप सीखोगे, Histogram और बरा, जो Bar Graph है वो तो आप बहुत पहले से जानते थे, क्लास सेवन एट में आपने सीख लिया था। लेकिन जो ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन है हमारे पास, इसमें आपको Frequency Polygon बनाना है। ये आपके लिए थोड़ा नया है, क्लास नाइन्थ में ही आया है पहली बार, तो चलिए ध्यान देते हैं। इसमें इसमें हमसे बोल रहा है कि in a study of diabetic patient in a village the following observation were noted. यानी कि एक गाँव में डायबिटीज़ पेशेंट के बारे में बताया गया है कि वो उनका जो एज है उम्र का दस से बीस वाले कितने पेशेंट हैं, तो दो पेशेंट हैं जिनकी उम्र दस से बीस में है, बीस से तीस वाले पाँच पेशेंट है। तो यहाँ ऊपर में हमारे पास यहाँ क्लास इंटरवल दिया हुआ है, ये हमें फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है। अब अगर अपने को फ्री क्या बोलते हैं Frequency Polygon बनाना है तो इसमें दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है। पहला हमारा होता है जिसे हम बोलते हैं क्लास मार्क। क्लास मार्क का मतलब जानते ही हो ना कि अपर लिमिट से लोअर लिमिट को हम लोग को यहाँ पर क्या करना है, माइनस करना है और टू से डिवाइड दे देना है। यानी कि यहाँ पर जो इनका एवरेज निकलेगा, इनके क्या बोलते हैं आप लोग डिफरेंस का जो एवरेज निकलेगा वो हमको निकालना है। तो ट्वेंटी में से टेन माइनस करोगे तो हमारा आ जाएगा क्या बोलते हैं टेन, टेन को टू से डिवाइड दोगे तो फाइव आ जाएगा। तो इसका क्लास मार्क फाइव है। तो क्लास मार्क के अलावा एक चीज़ और आपको ध्यान देना है, क्लास मार्क तो आप निकालना जान जाओगे, बहुत ईजी है। दूसरा क्या ध्यान देना है कि आपको दो इमेजिनरी यहाँ पर पॉइंट्स अपने को, दो इमेजिनरी क्लास इंटरवल अपने को इमेजिन करने हैं। उसमें आप जो स्टार्टिंग करोगे वो जीरो से करोगे। कैसे करना है ये मैं आपको थोड़ा सा टेबल बना के समझाता हूँ। यहाँ पर आपको बुक में डायरेक्टली समझ में नहीं आएगा, टेबल के थ्रू अच्छे से समझते हैं इन चीज़ों को। तो देखो इसका टेबल कुछ इस तरीके से बनता है Frequency Polygon का, जिसमें क्लास इंटरवल रहता है, क्लास मार्क रहता है और फ्रीक्वेंसी रहता है। इसमें सबसे पहला काम क्या करना है, आपको एक इमेजिनरी क्लास इंटरवल ले लेना है जिसकी फ्रीक्वेंसी जीरो होगी। तो जैसे ये टेन से ट्वेंटी है, ट्वेंटी से थर्टी है, थर्टी से फोर्टी है, सब टेन टेन का गैप लेकर के बन रहे हैं ना, तो सबसे शुरू में एक क्लास इंटरवल लीजिएगा आप लोग और एक सबसे लास्ट में लीजिएगा। तो सबसे शुरू में जो लीजिएगा वो आप जीरो से टेन ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारा सब में टेन टेन का गैप है। तो जीरो से टेन हमने एक इमेजिनरी वाला लिया है, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास सिक्सटी से सेवेंटी तक गया है, तो सेवेंटी से लेकर के एटी तक का भी एक आपको इमेजिनरी वाला लेना है। इसकी भी जो फ्रीक्वेंसी होगी जीरो होगी और पहले वाले की भी जो फ्रीक्वेंसी होगी ये जीरो होगी। तो यहाँ पर आप लोग जीरो कर दो, और यहाँ पर भी आप लोग जीरो कर दो। अब इसको करने से फ़ायदा ये होगा ना, जब आप ग्राफ बनाओगे तो वो ग्राफ आपका एकदम अच्छे से पहाड़ की तरह बनेगा, यानी कि आपके एक्स एक्सिस को टच करते हुए बनेगा। नहीं तो अगर आप लोग यहाँ पर जीरो नहीं लोगे फ्रीक्वेंसी में तो वो एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा। अभी हम लोग जब ग्राफ बनाएंगे ना तब ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आएगी कि जीरो हम लोग फ्रीक्वेंसी क्यों ले रहे हैं और ये दो इमेजिनरी वाला क्लास इंटरवल क्यों यूज़ किया जा रहा है। ओके, अब उसके बाद क्या है, तो उसके बाद है क्लास मार्क। क्लास मार्क जो होगा वो निकालने के लिए आपको दोनों को ऐड करना है। गलती से मैंने पिछले बार डिफरेंस बोल दिया था थोड़ी देर पहले। यहाँ पर आपको दोनों क्लास इंटरवल्स को ऐड करना और टू से डिवाइड दे देना है। तो टेन और जीरो मेरा कितना हो जाएगा, टेन ही रहेगा। और फिर टेन को टू से डिवाइड दोगे, एक तो मैं करके दिखा देता हूँ, देखो इस तरीके से किया जाता है, zero plus ten divide by two, तो ये हो जाएगा ten by two equal to five. Class interval यहाँ पर, सॉरी क्लास मार्क जो है वो हमारा फाइव आ गया। उसी तरीके से इसको भी वैसे करोगे तो ट्वेंटी और टेन को प्लस करोगे तो थर्टी आ जाएगा, थर्टी को फिर टू से डिवाइड दोगे तो फिफ्टीन आ जाएगा। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर फिफ्टीन लिख दे रहा हूँ। समझ में आ ही गया आपको कैसे फिफ्टीन आया। यहाँ पर थर्टी में ट्वेंटी प्लस करोगे तो फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी को टू से डिवाइड दोगे तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर क्लास मार्क ट्वेंटी फाइव हो गया। उसके बाद थर्टी और फोर्टी हमारा सेवेंटी हो जाएगा, सेवेंटी को टू से डिवाइड दोगे तो थर्टी फाइव आएगा, यानी कि यहाँ पर क्लास मार्क थर्टी फाइव हो जाएगा। फिफ्टी और फोर्टी को प्लस करोगे तो नाइन्टी आएगा, नाइन्टी को टू से डिवाइड दोगे तो फोर्टी फाइव आएगा, तो इसका क्लास मार्क हमारा फोर्टी फाइव हो गया। अब फिफ्टी को सिक्सटी प्लस करोगे तो वन हंड्रेड टेन आएगा, वन हंड्रेड टेन को टू से डिवाइड दोगे तो हमारा फिफ्टी फाइव आ जाएगा, यानी यहाँ क्लास मार्क फिफ्टी फाइव हो गया। लास्ट में हमारे पास सिक्सटी से सेवेंटी को अगर अपन प्लस करेंगे तो हमारा वन हंड्रेड थर्टी आ जाएगा, वन हंड्रेड थर्टी को टू से डिवाइड देंगे तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा। उसके बाद सेवेंटी और एटी को प्लस करेंगे तो वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव आ जाएगा, सॉरी फिफ्टी फाइव बोल रहा हूँ, वन हंड्रेड फिफ्टी आ जाएगा, और वन हंड्रेड फिफ्टी को टू से डिवाइड देंगे तो सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने सभी के क्लास मार्क जो है वो निकाल लिए। अब जो फ्रीक्वेंसी शुरू वाला और लास्ट वाला तो जीरो है, बाकी जो हमको बुक में दिया हुआ है सेम टू सेम आपको उतार लेना है। जैसे नंबर ऑफ पेशेंट टू दिया हुआ था, फाइव दिया हुआ था, तो टेन से ट्वेंटी वाला टू है तो यहाँ पर टू लिख दो, ट्वेंटी से थर्टी वाला फाइव है तो फाइव लिख दो, ये हमको दिया हुआ है बुक में, मैं बुक से देख देख करके लिख रहा हूँ। थर्टी से फोर्टी वाला ट्वेल्व है तो यहाँ पर ट्वेल्व लिख दो, फोर्टी से फिफ्टी वाला नाइनटीन है तो यहाँ पर नाइनटीन लिख दो। अब फिफ्टी से सिक्सटी वाले नाइन है तो नाइन लिख दो, सिक्सटी से सेवेंटी वाले फोर है तो फोर लिख दो। इतना समझ में आ गया कि ये इतना मैंने कैसे किया, मैंने simple class interval, class mark और फ्रीक्वेंसी लिख दिया है। ऊपर में बस हमने और नीचे में, सबसे ऊपर में और सबसे नीचे में हमने दो इमेजिनरी क्लास इंटरवल लिए हैं जिसके फ्रीक्वेंसी जीरो है। तो जीरो से टेन लिया हमने और लास्ट में सेवेंटी तक खत्म हुआ था तो सेवेंटी से एटी तक लिया। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब हम लोग को ये समझना है कि ये जो हमारा क्लास मार्क है ना, यही एक्चुअल में हमारे पास एक्स एक्सिस है। क्लास मार्क जो होगा वो एक्स एक्सिस को रिप्रेजेंट करेगा और फ्रीक्वेंसी जो है वो वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पर अब मैं शॉर्टकट में इसको एक्स एक्सिस भी लिख देता हूँ, आप लोग लिखना एग्जाम लिखना जरूरी नहीं है, बस मैं आपको समझाने के लिए लिख दे रहा हूँ कि ये जो नंबर है ये हमारे एक्स एक्सिस में जाएंगे और फ्रीक्वेंसी वाले जो नंबर हैं ये हमारे वाई एक्सिस में जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर हमारे पास एक्स एक्सिस में जो सबसे बड़ा नंबर गया है वो 75 तक गया है फाइव फाइव का डिफरेंस के साथ। तो या तो मैं टेन टेन का बॉक्स ले सकता हूँ या तो मैं फाइव फाइव का भी बॉक्स ले सकता हूँ। ठीक है, उसके अलावा जो मेरा फ्रीक्वेंसी वाई एक्सिस में है मैक्सिमम मेरा यहाँ पर नाइनटीन तक गया है, तो मैं टू टू का गैप लेकर के बना सकता हूँ, तो उससे मेरा काम और आसान हो जाएगा। आइए इसको ड्रॉ करते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो सके।
तो यहाँ पर हमने ग्राफ पेपर में एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लिया है। जो हमारा क्लास इंटरवल है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो एज को रिप्रेजेंट कर रहा है, और जो फ्रीक्वेंसी है वो नंबर ऑफ पेशेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है डायबिटीज़ के, ठीक है। हम लोग यहाँ पर पहले तो एक चीज़ लिखेंगे कि जो हमारा स्केल है इस ग्राफ के लिए वो कितना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप लोग इधर हम लोग फाइव फाइव का डिफरेंस ले सकते हैं, क्योंकि मैंने बड़ा ग्राफ इसीलिए लिया है इस बार ताकि आपको एकदम डिटेल में समझा सकूँ। बड़े ग्राफ से आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, बाद में फिर हम लोग छोटा ग्राफ भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास छोटा ग्राफ हो तो आप फाइव फाइव का डिफरेंस ना लेकर के टेन टेन का डिफरेंस भी ले सकते हो। मैं फाइव का ले रहा हूँ यहाँ पर, तो ये हो जाएगा मेरा फाइव, फिर हो गया ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, then fifty, फिर फिफ्टी फाइव हो जाएगा, फिर सिक्सटी, फिर सिक्सटी फाइव, सेवेंटी एंड लास्ट में सेवेंटी फाइव और एटी तक लिख देता हूँ मैं, ठीक है। मैक्सिमम हमारा है एटी तक ही गया, वैसे सेवेंटी फाइव ही तक गया हुआ एक्स एक्सिस में, तो मैं एटी तक लिख दिया हूँ। उसके बाद अब वाई एक्सिस में हमारे पास जैसे कि आपको नंबर बताया कि मेरा ये जीरो टू फाइव इस तरीके से है नंबर ना, तो मैं यहाँ पर टू टू का गैप ले सकता हूँ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे two, four, six, eight, ten, then twelve, फिर फोर्टीन, फिर सिक्सटीन, फिर ये वाला जो होगा मेरा एटीन हो जाएगा, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी टू, मैक्सिमम नाइनटीन तक गया है तो इतने ही लिखते हैं, उससे ऊपर लिखने की जरूरत नहीं है। इधर आप लोग इसको वाई बना देना, इधर एक्स लिख ही दिया हूँ मैं, ठीक है, नहीं लिखा हूँ, चलो लिख देता हूँ एक्स एक्सिस। ओके, आप लोग एग्जाम में स्केल भी जरूर लिखिएगा, जैसे मैंने अभी तक जितने भी क्वेश्चन आपको कराया उसमें स्केल जरूर लिखा है मैंने, तो यहाँ पर आप लोग ऊपर में लिखिएगा कि ऑन वाई एक्सिस, वाई एक्सिस में अगर अपन देखें तो हमारे पास जो एक बॉक्स है वो कितने पेशेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो टू पेशेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वन बी डी यानी big division is equal to two patient, ठीक है। और उसी तरीके से पेशेंट्स एंड उसी तरीके से अगर अपन एक्स एक्सिस में देखें, ठीक है, तो उनका एज ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा है वहाँ पर, तो वन बड़ा डिवीजन जो है, एक बड़ा बॉक्स कितने एज को रिप्रेजेंट कर रहा है, फाइव एज को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी कि फाइव ईयर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। एज किसमें चीज़ होता है, ईयर्स में होता है, तो फाइव ईयर्स इस तरीके से आप लोग स्केल भी लिख दीजिएगा। अब जैसे कि मैंने बताया कि ये जो हमारे पास है कोऑर्डिनेट्स हैं, ये एक्स एक्सिस के हैं, ये वाई एक्सिस के हैं, तो आप एग्जाम में काम करना कि ये टेबल बनाने के बाद इसके नीचे में इनका नाम लिख करके इनके कोऑर्डिनेट्स भी बता देना। जैसे कि ये हमारा पहला वाला जो एक्स एक्सिस में फाइव है और वाई एक्सिस में जीरो है, तो उसका नाम ए रख दो आप लोग, इस तरीके से आप नाम दे सकते हो, ए जो है वो फाइव और जीरो है, है ना। इससे आप लोग क्या करोगे, जब यहाँ पर ग्राफ बनाओगे तो उसमें आप ए बी सी डी इस तरीके से डायरेक्ट लिख सकते हो। जो बी है सेकेंड वाला वो फिफ्टीन और टू है, तो यहाँ पर आप लोग लिखो बी फिफ्टीन एंड टू। फिर सी हमारे पास कितना है, तो ट्वेंटी फाइव एंड फाइव है। डी हमारे पास कितना है, तो थर्टी फाइव एंड ट्वेल्व है। फिर ई कितना है, तो फोर्टी फाइव एंड नाइनटीन है, तो फोर्टी फाइव एंड नाइनटीन। इस तरीके से कोऑर्डिनेट्स भी लिख देना ताकि टीचर को अच्छे से समझ में आ जाए। एफ हमारे पास कितना है भैया, एफ हमारे पास फिफ्टी फाइव और नाइन है, तो फिफ्टी फाइव एंड नाइन। जी हमारे पास कितना है, तो वो हमारे पास सिक्सटी फाइव एंड फोर है। एच हमारे पास कितना है, तो वो हमारे पास सेवेंटी फाइव एंड जीरो है। तो इस तरीके से सारे कोऑर्डिनेट्स के हमने नाम लिख दिए। अब हम लोग इसको रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो रिप्रेजेंट करने के लिए मैं एक पेज ले लेता हूँ, फिर कोऑर्डिनेट्स मेरे को देखने पड़ेंगे ना बार बार, रुकिए एक सेकेंड।
तो अपने ग्राफ पेपर में यहाँ पर इसको अलग से निकाल लिया है। तो सबसे पहला जो है वो फाइव एंड जीरो है, ठीक है, ए जो है तो फाइव एंड जीरो कहाँ पर होगा, एक्स के लिए फाइव है और वाई के लिए जीरो है, तो यही वाला जो पॉइंट होगा फाइव में ये एक्स के लिए हो गया और वाई में नहीं, हमको ऊपर जाना है नीचे आना है, क्योंकि वाई के लिए कितना है जीरो है, तो वहीं पर हमारा जो एक्स एक्सिस में होगा यही पॉइंट हो जाएगा। ये हमारा हो गया पॉइंट ए। आप लोग डायरेक्ट इसका नाम ए दे दो, आप लोग यहाँ पर फाइव जीरो लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले ही यहाँ पर बता दिया कि ए का जो वैल्यू है फाइव एंड जीरो है। अब बी में आ जाते हैं, फिफ्टीन एंड टू है, तो एक्स एक्सिस में 15 यहाँ पर आएगा और वाई एक्सिस में 2 कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा। तो ये वाला पॉइंट जो होगा मेरा 15 एंड 2 होगा, इसका नाम मैं बी रख देता हूँ। सी में हमारे पास कितना है, 25 एंड 5 है, तो 25 यहाँ पर हो गया हमारे पास, और वाई एक्सिस में 5 कहाँ पर जाएगा, तो 6 और 4 के बीच में ये वाला जो पॉइंट है देखो यहाँ पर ये पॉइंट फाइव हो जाएगा, ये हम लोग इसका नाम सी रख देते हैं। फिर डी हमारे पास कितना है, तो 35 एंड 12 है, तो 35 कहाँ पर है भैया, देखो यहाँ पर है, 12 कहाँ पर जाएगा, तो ऊपर जाएगा, ये देखो 10 और ये रहा 12, तो ये वाला पॉइंट मेरा हो जाएगा डी, जो कि एक्स के लिए 35 है और वाई के लिए 12 है। उसके बाद ई हमारे पास कितना है, तो कहाँ गया, ये रहा ई फोर्टी फाइव एंड नाइनटीन है, तो 45 ये रहा हमारे एक्स एक्सिस में और वाई में 19 कहाँ पर हमको मिलेगा, ऊपर मिलेगा। देखो ये ऐसे बढ़ते जाएंगे तो 16 हो गया ये वाला, ये 18 हो गया और 20 हो गया, तो 20 और 18 के बीच में ये वाला पॉइंट जो होगा वो 19 का हो जाएगा। तो इधर से हमारे पास ई वाला जो है वो एक्स एक्सिस में 45 में है और वाई एक्सिस में हमारे पास ये 19 में है, ठीक है। उसके बाद एफ वाला कितना है भैया, तो 55 एंड 9 है, तो 55 यहाँ पर रहा और वाई एक्सिस में 9 कहाँ पर जाएगा, तो 10 के नीचे मिलेगा। ये हमारा 10 है, ये 8 है, तो यहाँ पर ये जो पॉइंट होगा ये 9 होगा। इसका नाम हम लोग रख देते हैं, क्या रख क्या देते हैं, इसका नाम एफ पहले से है तो इसका नाम एफ लिख दो आप लोग यहाँ पर। उसके बाद जी कितना है, तो वो हमारे पास है 65 एंड 4, तो 65 ये रहा, 4 कहाँ पर आएगा, तो 4 यहाँ पर आएगा, तो ये हो गया हमारा जी जो कि 65 है एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर 4 है। उसके बाद हम लोग लास्ट में देखते हैं एच, एच जो है वो है 75 एंड 0, तो ये रहा हमारा एक्स एक्सिस में 75 और वाई एक्सिस में 0 यहीं पर रहेगा। अगर कोई भी एक्सिस में 0 है तो समझ जाना, अगर एक्स एक्सिस में 0 है तो वो पॉइंट वाई में बनता है और वाई एक्सिस में अगर 0 है तो वो पॉइंट हमारा एक्स में बनता है। इस तरीके से ये हमारा बन गया। अब इनको एकदम सीधी सीधी लाइन से ज्वाइन कर दो, ठीक है। देखो कुछ इस तरीके से, एक सेकेंड, ये हमारा जीरो वाला मिलेगा इससे, देन ये मिल जाएगा इससे, फिर ये मिल गया इससे, फिर ये मिल गया यहाँ पर इससे, ठीक है। इसको थोड़ा सा घुमा लेता हूँ मैं ताकि मुझे लाइन करने में आसानी हो। इस पॉइंट से मैं इस पॉइंट को मिलाऊंगा, ठीक है। उसके बाद अब इधर ही मिला लेते हैं, ये ऐसे आ गया और ये फिर ऐसे आ गया। बस इतना ही हमको करना था, हमारा Frequency Polygon रेडी है। यही हमारा Frequency Polygon कहलाता है। तो आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। मैं आपको जल्दी से एक बार रिवीजन करा देता हूँ कि सबसे पहले हम लोग को इमेजिनरी इंटरवल लेना है, तो जितने का गैप होगा उतने ही आप उससे पहले वाले गैप को यूज़ करके वहाँ पर इंटरवल बनाएंगे शुरू में और लास्ट में। दोनों की जो फ्रीक्वेंसी होगी वो जीरो जीरो होगी। हमको क्लास मार्क निकालना रहता है। क्लास मार्क के लिए आपको दोनों नंबर्स को अपर लिमिट को और लोअर लिमिट को ऐड करके टू से डिवाइड दे देना है सारे में, तो सारा का क्लास मार्क निकल जाएगा। और क्लास मार्क ही हमारा एक्स एक्सिस कहलाता है और जो फ्रीक्वेंसी होता है वो वाई एक्सिस कहलाता है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। फिर आपको यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स के नाम दे देने हैं, बस यहाँ से देख देख करके उतारना ही है, बस ए बी सी डी अपनी तरफ से लिख देना है और उसके बाद फिर पॉइंट्स को करके ऐसे आपको लाइन बना देना है। तो ये हमारा Frequency Polygon बन गया। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया होगा तो कमेंट बॉक्स में बताइए, अगर समझ में नहीं आया है तो इंस्टाग्राम या टेलीग्राम के थ्रू हमसे पूछिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।